दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा व्हाट्सएप पे जब भी आप किसी को कोई फ़ोटो भेजते हो तो उसकी क्वालिटी जो है पूरी तरह से गिर जाती है। अगर सिक्स एम बी की फ़ाइल आप किसी को भेज रहे हो, सिक्स एम बी की फ़ोटो है, तो वो उसका रेजोल्यूशन रिड्यूस होकर वो 150 से 160 के बी की बनकर रह जाती है और वो फ़ोटो सेंड होती है। ऐसे में फ़ोटो जब आप ओपन करोगे तो वो पूरा ज़रा सा जूम करने से फ़ोटो फटने लगता है, क्योंकि उसकी क्वालिटी रिड्यूस हो गई है। तो ऐसा क्या जुगाड़ लगाया जाए कि व्हाट्सएप पे हम जब भी कोई फ़ोटो भेजें तो वो पूरी तरह से बेस्ट रेजोल्यूशन, बेस्ट क्वालिटी में जाए, उसके साइज़ भी रिड्यूस ना हो। तो इसका मैं एक तरीका आज आपको इसमें बताने जा रहा हूँ। तरीका तो बहुत सारा है, लेकिन एक मेन जो तरीका है जो सबसे इजी है वो मैं आपको बताऊँगा। तो आज के इस वीडियो में आप यही जानोगे। तो hey guys, this is Raja और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel tech laundry. Please channel को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ़ोटो का साइज़ चेक करते हैं। तो चलिए फ़ोटो में जाते हैं, एल्बम में जाएंगे, फ़ोटो आपको चेक करके दिखाते हैं। ये फ़ोटो मैं ले लेता हूँ, इसका साइज़ चेक करेंगे, डिटेल्स देखेंगे। देखिए सिक्स पॉइंट सिक्स एम बी इसका साइज़ है। अब ये फ़ोटो मैं सेंड करता हूँ और दिखाता हूँ कि किस तरह से फ़ोटो की क्वालिटी गिर जाती है। व्हाट्सअप ओपन करेंगे। चलिए इस बंदे को मैं फ़ोटो भेजता हूँ। गैलरी में जाएंगे, ऑल मीडिया में जाएंगे, ये फ़ोटो है, इसको सेलेक्ट कर लिया, सेंड कर देंगे। फ़ोटो जा रहा है, चला गया। अब नोटिफिकेशन आता है दूसरे व्हाट्सएप पे, आ गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ, एक सौ इक्यावन के बी। अब इसको डाउनलोड कर लेते हैं। बैक जाएंगे, गैलरी में जाएंगे, एल्बम ऑल फोटोज़, ये फ़ोटो देखिए आ गया। इसको ओपन करेंगे, इसका डिटेल्स चेक करेंगे पहले। देखिए एक सौ तिरसठ के बी का ये फाइल बन के रह गया है। अब इसको जूम करके आप देखिए, ये देखिए फ़ोटो किस तरह से फटने लगा है। इनके दांतों की चमक देखिए, ये वेस्ट इंडीज़ वाले भाई साहब को देखिए, ये देखिए, ये काला, ये गोरा, सब जो है, सबका फ़ोटो जो है मतलब समझिए फट रहा है। अब इसका मैं ओरिजिनल फ़ोटो चेक करता हूँ, इसकी क्वालिटी को ज़ूम करके देखते हैं एक बार। ये फ़ोटो है, ये देखिए, इसको मैंने ज़ूम किया। अब ये देखिए, ये गोरा, ये काला, ये सांवला, सब सब देखिए, किसी का भी फ़ोटो फट नहीं रहा, जबकि मैं इसको लास्ट तक ज़ूम कर चुका हूँ। ये भाई साहब को देखिए, इनकी दांतों की चमक देखिए, है ना। तो ये प्रॉब्लम होता है। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से कुछ सेटिंग्स करके फ़ोटो की क्वालिटी को बचाया जा सकता है। तो सबसे पहले व्हाट्सएप में जाएंगे। एक तरीका इसका ये है कि यहाँ मेन मेनू में आ गए, थ्री डॉट जो सबसे ऊपर उसमें गए, सेटिंग में गए, यहाँ देखिए नीचे में हेल्प के ऊपर स्टोरेज एंड डाटा है, इसको ओपन करेंगे। नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे फ़ोटो अपलोड क्वालिटी में, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे बेस्ट क्वालिटी सेलेक्ट कर, इससे क्या होगा कि फ़ोटो का जो है थोड़ा सा जो है क्वालिटी बढ़ जाएगा, पूरी तरह से नहीं बढ़ेगा, थोड़ा सा बढ़ेगा। अब मैं फिर से फ़ोटो को सेंड करता हूँ। गैलरी में जाएंगे, ऑल मीडिया में जाएंगे, वो फ़ोटो सबसे नीचे होगा, ये देखिए, ये सेलेक्ट कर लिया, इसको सेंड कर देते हैं, चला गया। अब व्हाट्सअप ओपन करेंगे, थोड़ा सा स्लाइटली फ़र्क पड़ता है, ज़्यादा कुछ ख़ास नहीं, थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा। अब इसका बेस्ट उपाय क्या है? इसका सबसे बेस्ट तरीका यह है कि फ़ोटो को आप एज ए डॉक्यूमेंट भेजिए। वो कैसे होगा चलिए दिखाते हैं। एज ए डॉक्यूमेंट भेजने से ये होता है कि फ़ोटो का ज़रा भी क्वालिटी नहीं गिरता है। यहाँ पर देखिए, जो गैलरी से जाके हम लोग फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं, इसको छोड़कर डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट करेंगे। सबसे ऊपर में थ्री लाइन है, इसको क्लिक करेंगे तो आपका जो है स्टोरेज के अंदर का सारा खुल जाएगा फ़ोटो। अब यहाँ से आप एक एक करके फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, ये जो डब्बा दिख रहा है इसको क्लिक कर देंगे तो ये इस तरह से बड़ा बड़ा फ़ोटो आएगा। अब इसको स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, अब वो फ़ोटो जहाँ होगा वहाँ से सेलेक्ट करके सेंड कर देंगे। यहीं पे आसपास होना चाहिए, जी हाँ, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया, सेंड कर दिया। देखिए सिक्स पॉइंट नाइन एम बी ये फ़ोटो जा रहा है।
ये चला गया, इसको बंद कर देंगे। अब वो व्हाट्सअप ओपन करते हैं। यहाँ पे देखिए 6.9 MB का ये डॉक्यूमेंट आया है, इसको डाउनलोड कर लेंगे। डॉक्यूमेंट्स जब भी आप कोई फ़ोटो भेजते हैं तो उसका प्रीव्यू आपको देखने तक नहीं मिलेगा, आपको फ़ोटो जो है ओपन करके ही देखना पड़ेगा। अब ये मैं ओपन कर लेता हूँ। अब आप देखिए सारे काले गोरे सांवले सामान दिख रहे हैं, फ़ोटो ज़रा भी नहीं फट रहा है, है ना। गैलरी में चल के आपको दिखाते हैं साइज़ फ़ोटो का, जो फ़ोटो अभी आया है। देखिए ये दो फ़ोटो मैंने भेजा था, ये वो है और ये अभी जो भेजा है बेस्ट क्वालिटी। अब इसका डिटेल्स में जाकर साइज़ चेक करेंगे। देखिए six point six M B, six M B की फ़ाइल थी और six point six M B ही आया है। तो आप समझ गए होंगे कि व्हाट्सएप पर किस तरह से आपको फ़ोटो भेजना है जिससे आपके फ़ोटो की क्वालिटी नहीं गिरेगी। अब रही बात आईफोन वालों की, तो वो सेटिंग में जाकर उसी तरह से करेंगे। पहला जुगाड़ तो उनका वही है, सेटिंग्स में जाएंगे और स्टोरेज एंड डाटा जो ऑप्शन है उसको ओपन करेंगे, फिर अपलोड क्वालिटी में जाकर बेस्ट क्वालिटी ले लेंगे, तो उससे कुछ फ़ोटो का उनका रेजोल्यूशन जो है बच जाएगा। और क्या बोलते हैं, एज ए डॉक्यूमेंट जब उनको भेजना उसमें भेजना होगा तो आईक्लाउड के थ्रू वो ऐसा कर सकते हैं। तो dosto aaj ke liye bas itna hi. Next video मैं जल्दी अपलोड करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल की घंटी को बजाएं, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हमारा वीडियो जो है आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। आने वाले समय में इस चैनल में आपको अर्निंग से रिलेटेड, गेम से रिलेटेड और मोबाइल रिव्यूज़ वगैरह बहुत कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलेंगे, जिससे आपकी जानकारी भी बढ़ेगी और आपको फ़ायदा पहुंचेगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.